नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh srivastava my talent channel में आपका स्वागत है। आज हम आपको baajre ki cookies बनाना बताएंगे, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और आप इसको बना सकते हैं आसानी से। ये देखिए, मैंने दो कटोरी बाजरे का आटा लिया है और थोड़ा सा सफ़ेद तिल लिया है। तिल से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है, आप इसके इसमें ज़रूर डालें। और ये देखिए, गुड़ लिया है हमने, नॉर्मल गुड़ है। और इसको हमने छोटा-छोटा काट लिया है या तोड़ लें, जैसे भी इसको मैश करना है इसको, ताकि इसको गर्म करके गलाना है। तो इसको छोटे टुकड़ों में जैसे भी आप कर सकें इसको कर लें। और इसमें थोड़ा सा आधा गिलास से भी कम पानी डालें ताकि ये इसमें हम अच्छे से मेल्ट कर सकें। ये देखिए, आधा गिलास पानी डाल दिए। बहुत ज़्यादा पानी ना डालें, क्योंकि बस इतना ही डालें कि गुड़ आसानी से मेल्ट हो जाए और हमारा डो भी बनकर तैयार हो जाए। बस इतना ही पानी डालें, वरना ज़्यादा पानी डालने से वेस्ट जाएगा, फिर बाद में बच जाएगा। अब इसको गैस में चढ़ा देंगे और बस इसको गुड़ को मेल्ट होने तक ही गर्म करेंगे, इसकी चाशनी नहीं बनानी है। ये देखिए, चलाते हुए बस इसको गर्म करना है कि जैसे ही गुड़ मेल्ट हो जाएगा गैस को ऑफ़ कर देंगे। ये देखिए, गुड़ मेल्ट हो गया, हमने गैस ऑफ़ कर दी है। अब इसी को ठंडा कर लेंगे। इसी से हम आटे का डो बनाएंगे इसी से, और थोड़ा-थोड़ा जितना ज़रूरत होगी उसको हम डालते जाएंगे और छन्नी से छान लेंगे, ताकि इसमें कभी-कभी गुड़ में गंदगी होती है तो उसको भी निकलती जाएगी। तो इसको थोड़ा-थोड़ा डालते जाएं और इसको डो लगाते जाएं। इसमें हम तिल भी डालेंगे अभी। और ये देखिए, सॉफ्ट सा डो बनाना है। ये देखिए, तिल भी डाल दें इसमें। ये देखिए, इस तरह से इसको मिक्स कर दें। और जैसे आटे का डो लगाते हैं, बहुत ज़्यादा टाइट ना हो, नॉर्मल डो लगाएं, क्योंकि फिर ये बाजरे का आटा जब फूलता है तो फिर और टाइट हो जाता है। तो बहुत गीला ना लगाएं डो, सॉफ्ट डो हो और ना ज़्यादा बहुत टाइट हो। और इसको खूब मसलते हुए इसका डो बनाना है ताकि ये अच्छे से फूल जाए। ये देखिए, इस तरह से डो बनकर हमारा तैयार हो गया है। अब इसकी हम छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे। जैसे आप रोटी के लिए लोई बनाते हैं तो थोड़ी सी बड़ी लोई बना लें। और ये बनाने में थोड़ा सा चिटकता है तो इसको हाथ से खूब मसल मसल के ही डो बनाना है ताकि आटा सॉफ्ट हो जाए और अच्छे से बने। ये देखिए, इस तरह से लोई जैसी बना लें।
ये देखिए, किनारे से थोड़ा सा चिटक रहा है, ये आटा ऐसा होता ही है कि थोड़ा सा चिटकता है। और इसको आप बेल लें, लोई बनाकर जैसे रोटी बेलते हैं, बिल्कुल हल्का बेलन लगाना है, दबाते हुए नहीं बेलना है, वरना फिर ये चिपकता है। अगर आपको बेलने में दिक्कत हो रही है तो आप थोड़ा सा सूखा आटा लगा सकती हैं। और अगर फिर भी चिपक रहा है तो आप उसको उठाकर ना बेलें, अपने चकले को घुमाते जाएं। जैसे हम रोटी को घुमा रहे हैं तो आप चकले को घुमा घुमा कर बस बेल लीजिए। ये देखिए, और आप किसी भी कटर से या किसी ढक्कन से या जैसे जिससे भी आप काटना चाहें, जैसा भी आप शेप देना चाहें, उससे आप इसको काट लीजिए। ये देखिए, इस तरह से आसानी से कट जाता है। आप छोटे बड़े साइज़ में, चौकोर साइज़ में जैसा आप शेप देना चाहें। तो मैंने ये थोड़ी सी छोटी साइज़ की बनाई है, थोड़ी सी मैंने ग्लास से काट के बड़े साइज़ में भी बनाई है। तो ये देखिए, इसी तरह से सारी कुकीज़ बनाकर रख लें और थोड़ी थोड़ी तलते भी जाएं। सारी इकट्ठे बनाकर ना रखें, थोड़ी सी बना लें, तल लें, एक तरफ तलते जाएं और बनाते जाएं, वरना फिर ये टाइट हो जाती हैं। अब देखिए, कढ़ाई में हमने घी गरम कर लिया है, रिफाइंड है ये, आप सरसों के तेल में भी बना सकती हैं इसको। और इसको बिल्कुल धीमी आंच में बनाना है, इसको लो फ्लेम पे, बिल्कुल हाई फ्लेम नहीं करना है, वरना फिर ये कच्ची रह जाएंगी। और इसको थोड़ी थोड़ी डालते जाएंगे। जब ये एक तरफ सिक जाएंगी तभी हम इनको पलटेंगे और इनको डालकर बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है, इनको पड़े रहने देना है ऑयल में जब तक ये एक तरफ पक ना जाए। अगर आप तुरंत इसको पलटने की कोशिश करेंगे तो फिर ये टूटने लगती हैं। तो एक साइड अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब आप दूसरी साइड इसको पलट कर पकाएंगी। फिर इसी तरह से सारी आप काट के पका सकती हैं। और प्लीज़ आप मेरे चैनल में अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जो भी वीडियो हम डालें आपके पास जल्द से जल्द पहुंच सके। लाइक करें और कमेंट्स में बताएं कि वीडियो कैसी लगी और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी करें। ये देखिए, बनकर रेडी हो गई। इसी तरह से आप बेल बेल के किसी जो भी शेप देना चाहें आप बना सकती हैं। sardiyo में बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। बच्चे नहीं खाते हैं रोटी तो आप उनको इस तरह से बनाकर भी बाजरा खिला सकती हैं। बिल्कुल ये देखिए, ग्लास से मैंने बड़े साइज़ की काटी है और ढक्कन से छोटे साइज़ की काटी हैं। ये देखिए, बनकर बिल्कुल रेडी हो गई हैं। और इनको आप स्टोर करके भी रख सकती हैं। आप हफ्ते दस दिन तक ठंडा हो जाए फिर उसको एयर टाइट डब्बे में भर कर रख दें तो आप इसको दस दिन तक खा सकती हैं। ये ख़राब नहीं होती है, बच्चों को भी पसंद आएगी। और बिल्कुल टाइट सी कुकी बनकर तैयार होती है, एकदम क्रिस्पी रहती है। ये देखिए, तोड़ने पे ये देखिए बिल्कुल खस्ता बनी है, करारी सी, इस तरह से बनकर तैयार होती है। प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें।